नमस्कार दोस्तों, पंजाबी के पॉपुलर singer Sidhu Moose wala की हत्या में जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा आरोपी है वो है Lawrence Bishnoi, जो तिहाड़ में बंद है। और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने लॉरेंस से पूछताछ की है, उसको पाँच दिन के रिमांड पर लिया गया है। लेकिन पूछताछ के बाद जो चीज़ें सामने आई है उसे हत्याकांड और उलझता नजर आ रहा है। दरअसल पहली बात तो ये कि Lawrence Bishnoi पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहा है। दूसरी बात यह है कि लॉरेंस का कहना है कि उसका इस हत्याकांड से कोई मतलब नहीं है, उसने इस हत्याकांड को अंजाम नहीं दिया है, ना उसने ना उसके गैंग ने। हाँ, एक बात उसने जरूर कही है, उसने ये कही है कि मूसेवाले की हत्या के पीछे विक्की मिड्डूखेड़ा हत्याकांड जरूर है, यानी विक्की मिड्डूखेड़ा की जो हत्या हुई थी उसका ही बदला Sidhu Moosewala के मर्डर से लिया गया है। ये बात उसने कंफर्म की है। दरअसल सात अगस्त दो हज़ार इक्कीस को विक्की मिड्डूखेड़ा का मर्डर कर दिया गया था और आरोप लगा था देवेंद्र बम्बिहा ग्रुप पर। और इस, इसके पीछे वजह बताई गई थी कि जो विक्की मिड्डूखेड़ा को जो मर्डर करने वाले लोग आए थे उनको फैसिनेट किया था, उनके हेल्प की थी मूसावाले ने और इसलिए उसका मर्डर किया गया। और आरोप है Lawrence Bishnoi पर। लेकिन जो पूछताछ हुई है उसमें लॉरेंस ने कहा कि मेरा इस हत्याकांड से कोई मतलब नहीं। साथ ही उसने ये भी कहा है कि ना ही मेरे गैंग का मतलब है और ना ही उस सोशल मीडिया पोस्ट से मैं मुझे पता है कि जो, जो ये क्लेम कर रहा है कि हमने इस हत्याकांड को अंजाम दिया है। गौरतलब है कि गोल्डी जो बरार है, लॉरेंस का आदमी जो कनाडा में बैठा है, उसने ये पोस्ट डाली थी जो बताई जा रही है। अब ये वेरिफिकेशन जरूरी हो जाता है इस मामले पर। लॉरेंस का जब इस पर स्टेटमेंट आता है कि हमारा कोई मतलब नहीं कि ये गोल्डी बरार है या इसके पीछे कुछ और तो मामला नहीं। दरअसल दिल-, दिल्ली पुलिस के सूत्र ये भी बता रहे हैं कि पंजाब म्यूजिक इंडस्ट्री में इस समय अंदर तक गैंगस्टर सेट हो गए हैं। दरअसल होता क्या है, वहाँ पर जो नए कलाकार हैं, सिंगर हैं, उनको डेब्यू कराने से लेकर उनकी एल्बम लॉन्च करने तक इसमें सब गैंगस्टर अपना पैसा लगाते हैं। उसको, अ, उसके प्रोफाइल अब मतलब बढ़ाने तक में उनका योगदान रहता है। और जब प्रॉफिट शेयरिंग की बात आती है तो वो प्रॉफिट शेयरिंग करते हैं। उनके यूट्यूब चैनल पर भी जाता है सिंगर्स के या कंपनी के, और जो गैंगस्टर्स हैं उनके यूट्यूब पे भी जाता है। दरअसल इसके पीछे पैसा कमाने के साथ साथ जो ब्लैक मनी को वाइट मनी करने का भी मुख्य कारण रहता है, जिसे मैंने पहले बताया था। लेकिन अभी दिल्ली पुलिस भी कह रही है कि ये पूरा मामला पूरे ऑर्गेनाइज तरीके से चला है और यहीं से जब किसी कलाकार की बिगनिंग और संघर्ष के समय ही गैंगस्टर उनसे संपर्क कर लेते हैं, क्योंकि पैसा उनके पास नहीं होता बिगनिंग में, शुरुआत में कलाकारों के पास, लेकिन गैंगस्टर लगाते हैं, तो यहीं से ये, ये कॉकटेल है, ये जो जुड़ाव है कलाकार और गैंगस्टर का, वो बढ़ना शुरू हो जाता है और ये बढ़ता रहता है। और इसी वजह से पंजाब की म्यूजिक इंडस्ट्री में खेमेबाजी हो गई है, ये बात है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण, सब-, सबसे बड़ा अपडेट इस हत्याकांड में है, जो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि बिश्नोई ने कहा कि उसका इस हत्याकांड से कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये जरूर कंफर्म किया कि हाँ, इस हत्याकांड का विक्कू मिड्डूखेड़ा के मर्डर से जरूर संपर्क है। अब ये देखना होगा इस मामले के बाद ये पेचीदा हो गया। हालांकि अब क्योंकि दिल्ली पुलिस के सूत्र बता रहे हैं कि वो सहयोग नहीं कर रहा, और यहाँ भी मनसा के जो एसएसपी हैं उसने भी ये कहा कि हम भी रिमांड लेंगे, उसको पंजाब लाया जाएगा लॉरेंस बिश्नोई को। लॉरेंस बिश्नोई से पूछताछ पंजाब पुलिस भी करेगी। गौरव तूड़ा जो एसएसपी है उसने कहा कि हम यहाँ खुद लाएंगे और मौके पर ले जाएंगे, पूछेंगे, तमाम चीज़ें करी जाएगी। अब देखना है कि ये मामला कहाँ जाता है। लेकिन हाँ, ये है कि इसकी पूरे मामले की गंभीरता से जांच होना जरूरी है कि कहीं ऐसा ना हो कि काम कोई और कर गया हो और नाम किसी और का हो। हालांकि तिहाड़ में लॉरेंस बिश्नोई के साथ साथ दो और गैंगस्टर से बात हुई है। शाहरुख खान जो बड़ा गैंगस्टर है, जिसको पहले सुपारी दी गई थी मूसा खेड़े के मर्डर की, लेकिन वो मर्डर को अंजाम देता, हालांकि उसने रेकी कर ली थी, उससे पहले ही उसको अरेस्ट कर लिया था। वहीं एक और जो बड़ा गैंगस्टर है jaggu bhagwanpuriya, और पंजाब का सबसे बड़ा गैंगस्टर है। सबसे बड़ा का मतलब ये समझिए आप कि डेढ़ सौ मर्डर के केस jaggu bhagwanpuriya पर है, और सबसे बड़ा रिच भी है, सबसे अमीर भी है, क्योंकि उसके पास सबसे ज़्यादा पैसा है। ड्रग सिंडिकेट से उसका संपर्क रहा है और ड्रग्स में अथाह पैसा आता है, तो उसके पास पैसा भी सबसे ज़्यादा है, इसलिए सबसे अमीर जो है गैंगस्टर इसको पंजाब का बोला जाता है। और यहाँ तक कि पंजाब के जो लीडरशिप है अलग अलग पार्टी में, उनके साथ भी इसके संबंध है। इन तमाम लोगों से पूछताछ हुई। लेकिन दोस्तों, ये सबसे महत्वपूर्ण जो अपडेट ये है कि अभी डिनाई कर रहा है लॉरेंस। अब देखना हो कि इस, जो इसका खुलासा है वो किस तरह से होता है। हालांकि ये बात और भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि चार गैंग जो मैंने कल बताया था अब मिल गए हैं अब इस हत्याकांड का बदला लेने के लिए, और उनकी कोशिश है कि जो Lawrence Bishnoi ग्रुप के जो बदमाश हैं या फिर कलाकार हैं, उनको निशाना बनाएगा। अब बड़ा नाम जो इसमें ये आ, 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 आ रहा है mankirat aulakh का, हालांकि उसकी सुरक्षा और रक्षा को चाक चौबंद कर दिया है, लेकिन अब जो आने वाले कुछ दिन है वो पंजाब के लिए बड़े चुनौतीपूर्ण होने वाले हैं। नमस्कार।